Varanasi मां गंगा के बिना अधूरी है और इसलिए जो भी लोग बनारस आते हैं वो बनारस में मां गंगा में नाव से घूमते हैं और नाव चलाने वाले ऐसे हज़ारों लोग हैं जो इनकी जीवनयापन भी इसी नाव से होता है और गंगा जी के भरोसे होता है। प्रमोद निषाद जी हैं नाव चलाने वाले जो संगठन है उनके अध्यक्ष हैं। प्रमोद जी, दस साल हो गए मोदी जी को, यहाँ से सांसद भी हैं, प्रधानमंत्री भी हैं, काम वाम कैसा हुआ है?
हाँ देखिए, जहाँ तक अलग अलग लोगों की अलग अलग भ्रांतियाँ हैं, मेरे हिसाब से देखा जाए तो काम को अगर देखा जाए तो काम तो बहुत होता है। काम तो इतना होता है कि काम जो होना भी नहीं चाहिए वो भी इनके काल में काम हुआ है। समय समय की बात है, ऐसे ऐसे समय में भी काम हुआ है जहाँ सब कुछ सुनने पड़ा हुआ तो उस समय भी बनारस में काम हो रहा था। काम की बात नहीं, हम अपने आप की बात करते हैं। और हमारे बीच में अगर देखा जाए तो पिछले दस साल में आप शुरुआत से ही देख ले, जब भगवान रामचंद्र जी ने ही हमको यहाँ पर अपनी एक अधिकार दी हुई है, क्योंकि राजाओं में सर्वश्रेष्ठ रामराज को जाना जाता है और भगवान रामचंद्र के ज़माने में ही नदियों पर हम निषादों को अधिकार दिया गया कि जहाँ जहाँ नदी है वहाँ पर हम निषादों का अधिकार है, वहाँ पर हम अपने इच्छा से अपनी नाव चलाएंगे, वहाँ हमारा ही नियम कानून चलेगा, क्योंकि उस समय भगवान ने भी अपना नियम नहीं बनाया था और नदी पार जाने के लिए वो हमारी ही नाव लिए थे। ऐसे में पिछले दस साल के बाद हम लोग के ऊपर देखा जाए तो कानून पे कानून, कानून पे कानून, और जहां हमारे समाज का सिर्फ नाव चलना चाहिए था वहां गैर सामाजिक अनेकों नाव को धीरे धीरे गंगा जी में लाने का उपक्रम किया गया है।
आप कह रहे हैं क्रूज चल रहा है, इससे आप लोग को नाराज?
जी हाँ, सिर्फ क्रूज ही नहीं, और भी इनके मन के अंदर बहुत सारी भावनाएं हैं, जैसे वाटर टैक्सी, सोलर टैक्सी, ये बहुत सारी भावनाएं लेकर हमारे बीच में आए हैं, जो कि सरासर हम लोग के खिलाफ है। ये या तो ये कह दे कि हाँ हम भगवान राम को नहीं मानते हैं, भगवान राम को नहीं मानते तो उनको नियम को मानने का इनको कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब भगवान राम ने ही हमको ये अधिकार दिया हुआ है तो उसके खिलाफ ये जाना ये हमारे समझ से परे है। बाकी कामों को देखा जाए तो मैं तो पहले ही बोल दिया हूँ कि जब काम नहीं होना चाहिए था तब भी काम हुआ। कोरोना काल में
तो आप लोग आप लोग के लिए प्रधानमंत्री ने कैसा काम किया?
मैं अप, आप लोग की बात आप जैसे कह रहे हो तो इसमें हम लोग के लिए अगर इन्होंने कुछ किया है तो हमारे बीच सीएनजी लाने का काम किया, जो हमारे लिए एक सरदर्द बना हुआ है। आए दिन ये इंजन खराब हो जाते हैं। हम लोग पहले धड़ल्ले से अपनी नाव चलाते थे, अगर कुछ खराब हुआ तो हज़ार दो हज़ार रुपया खर्चा होता तो वो नया जैसा बन जाता था और खूब धड़ल्ले से हम चलाते थे। जब से ये सीएनजी करण हुआ है आए दिन हमारे अनेकों नाव खड़े पड़े रहते हैं, अनेकों इंजन आप उठा के देख सकते हो घाटों पर फेंके पड़े हुए हैं। तो इनके द्वारा हमारे लिए किया गया जो कार्य है वो विफल रहा है। हाँ, एक काम जरूर इन्होंने किया है जो यहाँ पर कुछ काम किए जिसके वजह से आज बनारस में भीड़ आ रहा है। तो जहाँ हम दस कमाते थे आज बीस पचास कमाने लगे हैं। ये काम इनके द्वारा किया गया या इसका श्रेय हम इनको दे तो भी इनकी मान लीजिए हम बड़ाई कर रहे हैं, लेकिन दिन प्रतिदिन आप तो जानते हो जब लोग बढ़ेंगे तो लोग आएंगे ही। और काशी किसी के इशारे की ज़रूरत की नहीं है, काशी धर्म की राजधानी है और बनारस के अंदर ये तो मान लो कि एक बार जो भी हिंदू धर्म के लोग हैं उनको ज़रूरी आना है। हाँ, कॉरिडोर बनने से भीड़ बढ़ा है, ये ये हम इनका देन मानते हैं जिसकी वजह से भीड़ बढ़ा है और हम लोग दो पैसा ज़्यादा कमा पा रहे हैं।
आपको क्या लग रहा है भैया, क्या नाम है?
हमारा नाम विनोद साहनी है।
विनोद भाई, क्या लग रहा है आपको, मोदी जी आप लोग के लिए अच्छा किए हैं, नहीं अच्छा किए, क्या किए?
मोदी जी हम लोग के लिए कुछ अच्छा भी किए हैं, कुछ बुरा भी किए हैं।
हम्म,
बुरा में यही है कि वो वाटर टैक्सी उठ के नया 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 जो लाए हैं प्रोजेक्ट बड़े बड़े उद्योगपति का, तो ये काम नहीं होता तो आगे हम लोग का बोट अच्छे से चलता। बड़े बड़े पूंजीपति आ गए हैं नाव के बीच, ऐसा पहले नहीं था। पहले ऐसा था कि हम ही लोग खुद चलाते थे, खुद नाव का मालिक थे। अब अलग अलग कानून निका, निकाल रहे हैं, नियम, नया नया नियम, अनेक प्रकार का नियम। बोले अभी कि एक माझी का एक नाव, अरे एक नाव, अरे एक मालिक का तो दस फैक्ट्री भी रहता है, तो उसको तो एक ही फैक्ट्री बनाना चाहिए ना। जैसे हम लोग को, हम मान लीजिए हमारा एक ही नाव चलेगा, हम हम हमको अगर क्षमता रहेगा तो हम दस ठो भी चलवा सकते हैं भाई, कारीगर रखे हैं। उसी हिसाब से मोदी जी का कोई खास काम बनारस बनारस में हुआ, लेकिन हम लोग के काम जो वाटर टैक्सी बड़े बड़े पूंजीपति ला रहे हैं, इनसे हम लोग बहुत खपा हैं, लेकिन मोदी जी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
ये बताइए, जब विकास होगा, भीड़ बढ़ेगी तो ज़रूरतें भी बढ़ेंगी, चीज़ें भी बदलेंगी परिस्थितियों के हिसाब से, तो आपको नहीं लगता है कि क्रूज़ ज़रूरी है, है कि नहीं है?
देखिए, सरकार के द्वारा ये एक तरह से जो क्रूज है, ये तो समाज के लोगों को, जैसे हमारे समाज के लोग धीरे धीरे क्रूज अब बना रहे हैं, उसका तोड़ एक निकल रहा है। तो जो क्रूज पहले से आया है एक आकर्षण का केंद्र है, तो आकर्षण का केंद्र है तो धीरे धीरे इससे टूरिज्म जो कि बढ़ रहा है और उसका आने वाले समय में हमारे लोगों को ज़बरदस्त लाभ मिलेगा। जैसे हमारे लोग क्रूज अब देसी क्रूज बना रहे हैं, जहाँ वो दो हज़ार रुपया ले रहे हैं, हम लोग पाँच सौ रुपया में ही घुमाने के लिए तैयार हैं।
हम्म,
तो इस तरह से हम लोगों के लिए एक तरह से देखा जाए तो अच्छा है, लेकिन जो सरकारी चल रही है वो गलत है, वो नहीं होना चाहिए।
अच्छा, माझी समाज ये मान रहा है कि क्रूज भी अगर चले तो आपके समाज के लोगों को ही हो, कोई बड़े उद्योगपति की क्रूज ना हो, ये मान।
एकदम बहुत सही, परफेक्ट, एकदम परफेक्ट बात इन्होंने कहा है कि भाई ने बताया कि हमारे लोग भी क्रूज बनाना शुरू कर दिया।
हाँ?
अगर सरकार को वास्तव में क्रूज चलवाना है तो हम लोग को प्रमोट करना चाहिए। हमारे जैसे लोगों, हमारे बड़े-बड़े लोग हैं, उन लोग के साथ मिलजुल के उनसे बातें करना चाहिए कि हाँ मैं आपका क्रूज बनवाना चाहता हूँ, अब हमारे लोगों से बात करो। और हमारे पास सक्षम लोग हैं, अरे थोड़ा अगर आप प्रमोट कर दो तो हमारे लोग एक नहीं सैकड़ों क्रूज गंगा जी में खड़ा कर सकते हैं। लेकिन वही मैं फिर दोहराना चाहता हूँ कि जब भगवान राम ने ही हमको अधिकार दिया हुआ है तो सरकार किसी तरह का बनारस में नौका संचालन न करे, यही उसके ऊपर हमारा आरोप है।
ये आप, आप मानते हैं कि क्रूज ज़रूरी है, लेकिन आप लोग ये कह रहे हैं कि बड़े-बड़े उद्योगपति की जगह आप लोग के समाज के लोग क्रूज बनाइए।
आकर्षण के लिए अगर एक दो आया तो वो ठीक है, लेकिन आप उसको व्यवसाय और बिज़नेस के तौर पे अगर एकदम रेगुलर कंटिन्यू आता रह रहा है। देखिए, अगर हम कुछ पीछे चले जाएं तो भगवान राम से भी केवट ने एक यही संवाद किया था। जब भगवान ने कहा, राम ने कहा कि मांगी नाव न केवट आना और कहीं तुम्हारा मरम मैं जाना, तो निषाद ने यही कहा, निषाद ने कहा कि मैं आपके मर्म को जानता हूँ, मैं नाव नहीं लाऊंगा। तो फिर निषाद ने भगवान से एक सवाल किया कि यही प्रतिपालहूँ सब परिवारू और नहीं जानहूँ कछु अवर कवारू। मतलब यही हमारा व्यवसाय है। अगर इसमें आप एक दूसरा प्रोजेक्ट ला के रख देते हैं, ठीक है, आकर्षण के लिए अगर कोई चीज़ आप ला रहे हैं, लोकप्रियता के लिए ला रहे हैं, तो वो अच्छी चीज़ है, लेकिन आप उसको एकदम वो बिजनेस बना देंगे तो फिर हम केवट कहाँ जाएंगे, हम निषाद कहाँ जाएंगे। हमें अगर कोई चीज़ आप दे रहे हैं, खैरात में दे रहे हैं, जैसे दिया इन्होंने मशीन दिया, इंजन दिया, तो आप अगर पूरे चौरासी घाटों का भ्रमण करिए तो शायद वो इंजन सफल नहीं है। हमको भी मिला था ट्रायल में, हम निकाल के बाहर रख दिए, चल ही नहीं रहा है, क्या करें। जिसकी कैपेसिटी है दस टन ढोने की, तो उसको हम आप वो उन्होंने हमको दिया है तीन टन का माल ढोने के लिए, तो दस टन की बोट को वो नहीं कवर कर रहा है। और फिर दूसरे बार हम उनसे अप्लाई किए कि आप हमको अच्छा चीज़ दीजिए, नहीं मिल रहा है। ठीक है, आप मत दीजिए हमको, हम सक्षम हैं, हम खुद कर सकते हैं, हम अपना लगा सकते हैं। लेकिन अभी बीच में एक सुनने में आया कि डीजल इंजन बंद हो जाएगा, तो एक सवाल हमारा ये है सरकार से कि जितनी बड़ी बड़ी क्रूजें चल रही है, अगर ये बात साबित वो कर दें कि डीजल से वो नहीं चल रही हैं, तो हम लोग डीजल इंजन बंद कर देंगे। तो सरकार अगर मतलब न्याय करे तो सबको एक तराजू पे रखे ना, क्रूज को भी एक तराजू पे रखे, छोटी बोट वालों को भी एक तराजू पे रखे। अभी हमें अल्टीमेटम मिला है, पेपर में छपा है, उसका कटिंग हम आपको दे देंगे कि एक दो महीने बाद एक वो निकलेगा विभाग नगर निगम से, वो सारी डीजल इंजनों को सीज करेगा। तो हम आखिर चलाएंगे किस इंजन से? आपने तो हमको कबाड़ा दे दिया है सीएनजी के नाम पे, ढाई ढाई लाख चार चार लाख रुपया का प्रोजेक्ट आपने पास कर दिया है, हमारे पास आया है, उसको कबाड़ा से हम लेने जाएं तो तीस हज़ार का इंजन आएगा। बीस पच्चीस हज़ार रुपये हम अगर सर्विस में लगा देंगे तो पचास हज़ार रुपये के इंजन हमारा चलने योग्य हो जाएगा। आप हमें कबाड़ा दे दिए, उसके बाद चार चार लाख रुपया, ढाई ढाई लाख रुपया आप हम लोगों के नाम पे ले लिए। तो काम ऐसा कीजिए जो अच्छा लगे, खुद को भी अच्छा लगे, आपको भी अच्छा लगे। राम राज्य का मतलब यही होता है कि प्रजा सुखी होनी चाहिए। प्रजा को आप दुख दे के, प्रजा का आप गला मोड़ के क्या कहना चाहते हैं, क्या साबित करना चाहते हैं? तो ऐसा नहीं होना चाहिए।